नमस्कार मित्रों, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम हिन्दी साहित्य का इतिहास के प्रीवियस ईयर प्रश्न लेकर आए हैं। यदि आप U P, T G T, P G T, net, J R F आदि किसी भी राज्य के अध्यापक तथा हिन्दी साहित्य से संबंधी कोई भी तैयारी कर रहे हैं तो इसको अवश्य देखें और यदि वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें और अपने सभी मित्रों को शेयर करना ना भूलें। तथा हमारे वीडियो प्रतिदिन देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। आपका अधिक समय न लेते हुए इस क्लास की शुरुआत करते हैं। नए विक्रम संवत विक्रम संवत एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर की काल अवधि में लिखे गए हिन्दी साहित्य का वीरगाथा काल के नामकरण किसने किया? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किया है। वीरगाथा काल का नामकरण आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किया है। और यदि डॉक्टर रामकुमार वर्मा की बात की जाए तो इन्होंने वीरगाथा काल को चारण काल और संधि काल से नाम दिया है। और हजारी प्रसाद की बात की जाए तो वीरगाथा काल को आदिकाल नाम दिया है। चलिए दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला प्रश्न प्रश्न है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिन्दी साहित्य के आदिकाल की समय सीमा है। इसमें उत्तर होगा विक्रम संवत एक हज़ार पचास से विक्रम संवत तेरह सौ पचहत्तर तक। इसका उत्तर विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न प्रश्न है हिन्दी साहित्य की भूमिका के लेखक कौन है? हिन्दी साहित्य की भूमिका के लेखक कौन है? हिन्दी साहित्य की भूमिका के लेखक आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। इसका रचना काल समय है उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ था। और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की का एक और ग्रंथ है। इसका उत्तर होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। हिन्दी साहित्य की भूमिका के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। चलिए व्याख्या देख लेते हैं।
हिन्दी साहित्य की भूमिका आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित साहित्य इतिहास ग्रंथ है। इन्होंने हिन्दी साहित्य का आदिकाल जो कि उन्नीस सौ बावन उन्नीस सौ बावन ईस्वी की है तथा हिन्दी साहित्य का उद्भव और विकास नामक साहित्य इतिहास ग्रंथ भी लिखा है। अगला प्रश्न, हिन्दी साहित्य का इतिहास दर्शन, दोस्तों मिलान करना है। हिन्दी साहित्य का इतिहास दर्शन यह है नलिन विलोचन शर्मा की। भाषा काव्य संग्रह जो कि अठारह सौ अठारह सौ तिहत्तर की है। मैं भाषा काव्य संग्रह अठारह सौ तिहत्तर की श्री महेश दत्त शुक्ल की है, जो कि ये हिंदी भाषा में रचा गया पहला इतिहास ग्रंथ है। और हिंदी भाषा और साहित्य ये दो ये दोस्तों है श्याम सुंदर दास की। और हिंदी भाषा और साहित्य का हिंदी भाषा और साहित्य का विकास ये है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔर। तो इस प्रकार इस प्रश्न का विकल्प बनता है एक चार एक चार दो तीन, एक चार दो दो तीन विकल्प देखते हैं। एक चार सॉरी दोस्तों चार एक चार एक दो चार चार एक दो चार चार एक दो चार विकल्प विकल्प नंबर ए सही है। अगला प्रश्न ये देख लीजिए, इतिहास दर्शन नलिन विलोचन शर्मा का है। भाषा काव्य संग्रह श्री महेश दत्त शुक्ल का है। हिंदी भाषा और साहित्य श्याम सुंदर दास का है। हिंदी भाषा और साहित्य का विकास हरिऔध की है। अगला प्रश्न, हिन्दी साहित्य और संवेदना का विकास किसकी रचना है? हिन्दी साहित्य और संवेदना का विकास किसकी रचना है? हिन्दी साहित्य और संवेदना का विकास यह है डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी की रचना है। अतः इसका उत्तर ए सही होगा। इसकी रचना, इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। हिन्दी साहित्य और संवेदना का विकास उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में प्रकाशित हुई थी, जो कि रामस्वरूप चतुर्वेदी का साहित्य इतिहास रचना है। अगला प्रश्न, हिन्दी साहित्य का हिन्दी साहित्य का इतिहास दर्शन नामक ग्रंथ के लेखक हैं। दोस्तों आयोग आयोग द्वारा इस प्रश्न को हटा दिया गया था क्योंकि ये प्रश्न गलत है। चलिए इसके व्याख्या भी देख लेते हैं। हिन्दी साहित्य का इतिहास दर्शन पुस्तक किसी ने नहीं लिखा है, जबकि नलिन विलोचन शर्मा ने हिंदी का इतिहास दर्शन इनकी रचना है। हिन्दी साहित्य का इतिहास दर्शन नाम से एक ग्रंथ लिखा है। संभवतः इसी कारण इस प्रश्न को उच्चतर शिक्षा आयोग ने मूल्यांकन से बाहर कर दिया। अगला प्रश्न, नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना कब हुई है? नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी। तो इसका उत्तर होगा अठा विकल्प डी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी। इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। व्याख्या जो इस प्रकार है। काशी नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में श्याम सुंदर दास, पंडित रामनारायण मिश्र तथा ठाकुर शिव कुमार सिंह जी ने की। नागरी प्रचारिणी सभा हिंदी भाषा और साहित्य तथा देवनागरी लिपि की उन्नति एवं प्रचार प्रसार करने वाली भारत की अग्रणी संस्था है। <coughs> सॉरी दोस्तों, यहीं से हिंदी शब्द सागर का प्रकाशन किया गया। इस शब्दकोश के संपादक श्याम सुंदर दास थे। अगला प्रश्न, नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापकों में कौन नहीं थे? तो ऑप्शन देख लेते हैं। बाबू श्याम सुंदर दास ये तो थे, पंडित राम नारायण मिश्र ये भी थे, ठाकुर शिव कुमार सिंह ये भी थे। ऑप्शन दोस्तों इसमें ऑप्शन सी सही है क्योंकि ये रामचंद्र वर्मा नहीं थे। अगला प्रश्न, काशी नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना हुई थी, कब हुई थी? काशी नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी। अगला प्रश्न प्रश्न है अड़तालीस, नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना हुई थी अठारह सौ तिरानवे में हुई थी। अगला प्रश्न, हिंदी शब्द सागर का प्रकाशन किस संस्था ने किया? हिंदी शब्द सागर का प्रकाशन किस संस्था ने किया? इसका उत्तर होगा ऑप्शन ऑप्शन बी नागरी प्रचारिणी सभा ने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में हुआ था। इसका उत्तर होगा ऑप्शन बी नागरी प्रचारिणी सभा। अगला प्रश्न, व्याख्या भी देख लेते हैं। हिंदी शब्द सागर का प्रकाशन काशी काशी नागरी प्रचारिणी सभा से हुआ। इस ग्रंथ की भूमिका आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखी थी। किस नाम से लिखी थी? हिन्दी साहित्य का विकास उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हिन्दी साहित्य का विकास नाम से, जो कि ये स्वतंत्र रूप से हिन्दी साहित्य का इतिहास नाम से प्रकाशित हुई थी। अगला प्रश्न, हिन्दी साहित्य का बृहत इतिहास इस ग्रंथ इस ग्रंथ का प्रकाशन किया था। हिन्दी साहित्य का बृहत इतिहास इस ग्रंथ का प्रकाशन किया था। दोस्तों इसमें ऑप्शन डी सही होगा, नागरिक प्रचारिणी सभा काशी से। अगला प्रश्न, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना विकल्प बी सही है, अठारह सौ ईस्वी में हुई थी। व्याख्या देख लेते हैं। लॉर्ड वेलेजली ने जॉन गिलक्राइस्ट की अध्यक्षता में ओरिएंटल सेमिनरी की स्थापना की थी। दोस्तों ये फोर्ट विलियम कॉलेज पहले सबसे पहले ओरियन ओरिएंटल सेमिनरी नाम से स्थापित हुई थी। आगे देखते हैं, बाद में यही संस्था फोर्ट विलियम कॉलेज के रूप में परिवर्तित हुई। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना टीपू सुल्तान पर ब्रिटेन की निर्णायक विजय की स्मृति में दस जुलाई अठारह सौ अठारह सौ ईस्वी को मार्केस ऑफ वेलेजली ने की थी और गिलक्राइस्ट उसके हिंदुस्तानी विभाग के गिलक्राइस्ट उसके हिंदुस्तानी विभाग के अध्यक्ष नियुक्त हुए थे। उन्होंने हिंदी शिक्षण के लिए दो भाषा पंडितों जिनमें लल्लू लाल एवं सदल मिश्र की नियुक्ति की थी। अगला प्रश्न प्रश्न बावन है, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई? फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना अठारह सौ ईस्वी में हुई। इसमें विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई? फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न, कलकत्ता में स्थापित फोर्ट विलियम कॉलेज के संस्थापक थे। कलकत्ता में स्थापित फोर्ट विलियम कॉलेज के संस्थापक थे। कलकत्ता में स्थापित फोर्ट विलियम कॉलेज के संस्थापक ऑप्शन ए जॉन गिलक्राइस्ट थे। ऑप्शन ए जॉन गिलक्राइस्ट थे, तो ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न, सदल मिश्र की भाषा की विशेषता है। सदल मिश्र की भाषा की विशेषता है पूर्वीपन। ऑप्शन ए सही है, जो कि ये सदल मिश्र बिहार से बिलोंग करते थे, तो ऑप्शन ए सही है, पूर्वीपन। व्याख्या देख लेते हैं दोस्तों। सदल मिश्र बिहार प्रांत के शाहाबाद, जो कि अब भोजपुर जिले में है, भोजपुर जिले के ध्रुवडीहा गांव के रहने वाले शाक शाकद्वीपी ब्राह्मण थे। इनके पिता का नाम नंदमणि मिश्र था। ये कलकत्ता के फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी विभाग में अध्यापक थे। सदल मिश्र का प्रारंभिक खड़ी बोली गद्य लेखकों में महत्व है। इनके शब्द संगठन और वाक्य विन्यास दोनों में ही ब्रजभाषा, पूर्वीपन और बांग्ला, इन तीनों का प्रभाव स्पष्ट लक्षित होता है। आगे देख लेते हैं, आधुनिक काल में जिस भाषा में हिंदी गद्य लिखा जा रहा है वो खड़ी बोली गद्य ही है, खड़ी बोली गद्य ही है। अगला फैक्ट, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने खड़ी बोली गद्य का प्रारंभ अकबर के दरबारी कवि गंग द्वारा अकबर के दरबारी कवि गंग द्वारा चंद छंद वर्णन की महिमा से माना है। सदल मिश्र हिंदी के पहले गद्यकार हैं। सदल मिश्र हिंदी के पहले गद्यकार हैं। दोस्तों व्याख्या भी जरूर देखें, क्योंकि व्याख्या से प्रश्न बनते हैं, तो इसको इग्नोर ना करें, व्याख्या जरूर देखें प्रश्न की। चलिए आगे देखते हैं। सदल मिश्र की दो गद्य कृतियां हैं जो इस प्रकार हैं। नासकेतोपाख्यान, इसका दूसरा नाम चंद्रावती है, इसका प्रकाशन अठारह सौ तीन ईस्वी में हुआ। दूसरी है रामचरित, इसकी रचना अठारह सौ छह ईस्वी में हुई है। अगला फैक्ट, रामचंद्र शुक्ल के अनुसार सदल मिश्र ने व्यवहार उपयोगी भाषा लिखने का प्रयत्न किया है। अगला फैक्ट, श्याम सुंदर श्याम सुंदर दास ने तत्कालीन गद्य लेखकों में इंशाअल्लाह के बाद दूस, दूसरे स्थान पर सदल मिश्र को ही रखा। इंशाअल्लाह खां के बाद दूसरे स्थान पर सदल मिश्र को ही रखा। अगला फैक्ट, सॉरी दोस्तों, लल्लू लाल की रचना प्रेम सागर। प्रेम सागर में ब्रजभाषा का प्रभाव दृष्टिगोचर होता है तथा इसकी शैली आख्यात्मक है। अगला फैक्ट, मुंशी सदालाल सुख सदा सॉरी दोस्तों मुंशी सदा सुखलाल की रचना सुख सागर एक धार्मिक ग्रंथ है। इसकी भाषा पर पंडिताऊपन और फारसी का प्रभाव है। इसकी भाषा पर पंडिताऊपन एवं फारसी का प्रभाव है। इंशा अल्लाह खां की रचना रानी केतकी की कहानी है। इसका दूसरा नाम है उदय उदयभान चरित भी कहा जाता है। इस इसकी भाषा पर उर्दू, अरबी एवं फारसी का प्रभाव है। इसकी भाषा पर उर्दू, अरबी एवं फारसी का प्रभाव है। अगला फैक्ट, फोर्ट विलियम कॉलेज में जॉन गिलक्राइस्ट, दोस्तों ये John Gilchrist Fort William College के अध्यक्ष थे। अगला, हिंदी उर्दू के अध्यापक भी थे। इन्होंने लल्लू लाल और शाहाबाद अब भोजपुर के सदल मिश्र को भी मुंशी भाषा मुंशी के रूप में नियुक्त किया। अगला प्रश्न, प्रेम सागर किसकी रचना है? प्रेम सागर किसकी रचना है? प्रेम सागर विकल्प बी लल्लू लाल की रचना है। अगला प्रश्न, रानी केतकी रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं। इसका दूसरा नाम है रानी केतकी की कहानी का दूसरा नाम है उदयभान चरित। इसके लेखक हैं इंशा अल्लाह खां। अतः विकल्प सी सही होगा, इंशा अल्लाह खां। चलिए व्याख्या भी देख लेते हैं। रानी केतकी की कहानी के लेखक इंशा अल्लाह खां हैं। इस रचना का एक अन्य नाम उदयभान चरित भी है। अगला प्रश्न प्रश्न है रानी केतकी की कहानी के रचनाकार हैं। रानी केतकी की के कहानी के रचनाकार इंशा अल्लाह खां हैं। अतः ऑप्शन सी सही होगा, इंशा अल्लाह खां। अगला प्रश्न प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन फोर्ट विलियम कॉलेज, जो कि फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में है, में हिंदी के अध्यापक थे? इसमें अध्यापक थे सदल मिश्र थे। ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन कलकत्ता के फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंध थे? इनमें से कौन कलकत्ता के फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंध थे?
इसमें से संबंधित थे सदल मिश्र और लल्लू लाल, जो कि सदल मिश्र यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर हैं लल्लू लाल, तो अतः लल्लू लाल सही होंगे। लल्लू लाल की रचना प्रेम सागर, अतः उत्तर ये सही है। अगला प्रश्न, नासकेतोपाख्यान के लेखक हैं नासकेतोपाख्यान के लेखक हैं सदल मिश्र, ऑप्शन ए सही है। नासकेतोपाख्यान के लेखक सदल मिश्र हैं। अगला प्रश्न, नासकेतोपाख्यान के लेखक नासकेतोपाख्यान के लेखक ऑप्शन डी सही है, सदल मिश्र सदल मिश्र। अगला प्रश्न, इनमें से सदल मिश्र की रच, रचना कौन सी है? इनमें से सदल मिश्र की रचना कौन सी है? तो इनमें से सदल मिश्र की रचना नासकेतोपाख्यान, ऑप्शन डी सही है। प्रेम सागर की बात की जाए तो ये लल्लू लाल की रचना है प्रेम सागर। और रानी केतकी की कहानी की बात की जाए, इसका दूसरा नाम उदयभान चरित है, जो कि रानी केतकी की कहानी के रचनाकार हैं इंशाअल्लाह खान। और सुख सुख सागर की बात की जाए तो इसके रचनाकार हैं सदा सुखलाल, जो कि अभी अभी बताया जा चुका है। नासकेतोपाख्यान के लेखक हैं सदल मिश्र, अतः ऑप्शन डी सही है इसमें। अगला प्रश्न, आज की क्लास में इतना ही गाइज। यदि इन प्रश्नों की सीरीज़ को डेली देखना चाहते हैं तो KK Exam Fight channel को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें, जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो अच्छा लगे तो तो वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। फिर आपकी सेवा में उपस्थित होंगे अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।